अस्सलाम वालेकुम students, welcome to channel Sair Medical Learning। आज की जो शॉर्ट डेफिनेशन होगी वो pharmacognosy से ली गई है Crude Drugs की। Crude Drugs की definition students, a crude drug is any naturally occurring unrefined substance derived from organic or inorganic sources such as plant, animal, bacteria, organs or whole organism intended for use in the diagnosis, cure, treatment or prevention of disease in man or other animal. Students, अगर इसकी शॉर्ट डेफिनेशन या इसकी सिंपल डेफिनेशन की जाए Crude Drugs की, तो ऐसी नेचुरली अकरिंग ड्रग्स हैं। यानी सबसे पहले एक बात जहन में रहे कि जब आपने Crude Drugs की डेफिनेशन करनी है तो दो तीन लफ्ज़ को याद रह, याद रखिएगा। एक, नेचुरली अकरिंग अनरिफाइंड सब्सटेंसेस, यानी कुदरती तौर पे अनरिफाइंड सब्सटेंसेस जो है जिनसे ड्रग्स ली जाती हैं वो ऑर्गेनिक भी हो सकती हैं, इनऑर्गेनिक भी हो सकती हैं, यानी प्लांट भी Crude Drugs प्लांट से भी ली जा सकती हैं, उसका सोर्स एनिमल भी है, माइक्रोब्स भी हैं, बैक्टीरिया भी है, इसके अलावा मिनरल्स भी हैं, या तो कोई ऑर्गन भी पार्टिकुलर किसी आ, जो ऑर्गेनिज्म है उसका ऑर्गन हो सकता है, या होल ऑर्गेनिज्म से मुराद के वो माइक्रोब्स या माइक्रो ऑर्गेनिज्म मुकम्मल तौर पे भी Crude Drugs उससे जो वो Crude Drugs हैं, यानी उससे ड्रग्स जो हैं वो आइसोलेट की जा सकती हैं। अब ये जो Crude Drugs हैं या ड्रग्स हैं स्टूडेंट्स, ये इस्तेमाल होती हैं डायग्नोज के लिए, किसी भी यानी डिजीज़ के डायग्नोज के लिए, डिजीज़ को क्योर करने के लिए, डिजीज़ प्रिवेंशन के लिए। वो डिजीज़ इंसानों में हो सकती है या एनिमल के अंदर हो सकती है। Crude Drugs की एग्जांपल की बात करूं तो सिनामन जो है वो दालचीनी जिसको आप कहते हैं, इससे वोलेटाइल सब्सटेंसेस जो है वो आइसोलेट किए जाते हैं। अब क्लोव्स है, लौंग जिसको आप कहते हैं, ये एक Crude Drug है, इससे आप वोलेटाइल सब्सटेंसेस जो है वो डिराइव करते हैं। इस तरह से सौंफ है स्टूडेंट, ज़ीरा है, अदरक है, उसके अलावा स्टूडेंट्स हल्दी है। ये तमाम सब्सटेंसेस जो हैं Crude Drugs हैं, इनसे जो ड्रग्स हैं, मेडिसिनल ड्रग्स हैं, वो डिराइव्ड की जाती हैं। और इस फॉर्म में अगर आप किसी स्टोर पे जाते हैं, वहाँ से आप क्लोव्स परचेज़ करते हैं तो वो आपको क्रूड फॉर्म में मिलेंगे। एस इस इस ड्रग की इस कंडीशन को या इस हालत को हम Crude Drugs कहेंगे। बहुत शुक्रिया स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगली शॉर्ट डेफिनेशन के साथ। अस्सलाम वालेकुम।